नमस्कार, मैं हूं जैनिश मसीह और आपका स्वागत है Public Asia News में। अब वक्त है uttar pradesh की बड़ी खबरों से आपको रूबरू कराने का। पहली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, डिंपल यादव ने मंगलवार को मैनपुरी लोकसभा सीट से नामांकन दाखिल किया। इस दौरान सपा प्रमुख अखिलेश यादव भी मौजूद रहे। नामांकन से पहले डिंपल ने पार्टी के संस्थापक मुलायम सिंह यादव की समाधि स्थल सैफई के मेला मैदान पर जाकर उनको पुष्पांजलि अर्पित की। आपको बता दें, लोकसभा चुनाव में मैनपुरी संसदीय सीट पर इस बार का घमासान पूरे uttar pradesh में चर्चा का विषय बना हुआ है। सपा के टिकट पर पूर्व सीएम अखिलेश यादव की पत्नी और मौजूदा सांसद डिंपल यादव फिर से रणभूमि में उतरी हैं। वहीं आगे बढ़ते हुए आपको बता दें, यूपीएससी द्वारा आयोजित सिविल मुख्य परीक्षा 2023 के अंतिम नतीजों की घोषणा कर दी गई है। आयोग द्वारा सिविल सेवा परीक्षा 2023 के अंतिम नतीजों की घोषणा आज यानी मंगलवार 16 अप्रैल 2024 को की गई है। आपको बता दें कि लखनऊ के आदित्य श्रीवास्तव ने यूपीएससी में टॉप किया है। वहीं अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, बीजेपी ने लोकसभा चुनाव को लेकर उम्मीदवारों की 12वीं सूची जारी कर दी है। इस लिस्ट में यूपी की देवरिया और फिरोजाबाद सीट से मौजूद सांसद के टिकट काट दिए गए हैं। उनकी जगह नए चेहरों को पार्टी ने मैदान में उतारा है। देवरिया में शशांक मणि त्रिपाठी और फिरोजाबाद सीट से ठाकुर विश्वदीप सिंह चुनाव मैदान में होंगे, मगर कैसरगंज सीट पर अभी प्रत्याशी के नाम का ऐलान नहीं हुआ है। बता दें कि सांसद बृजभूषण शरण सिंह पर अभी भी पेंच फंसा हुआ है। वहीं आगे बढ़ते तो आपको बता दें, बहुजन समाज पार्टी ने मंगलवार को लोकसभा चुनाव के प्रत्याशियों की पांचवी सूची जारी कर दी है, जिसमें वाराणसी में पीएम नरेंद्र मोदी का मुकाबला करने के लिए अतहर जमाल लारी को मैदान में उतारा गया है। वहीं पड़ोसी जिले जौनपुर में पूर्व सांसद धनंजय सिंह की पत्नी श्रीकला सिंह को टिकट दिया गया है। वहीं मैनपुरी का टिकट बदल दिया गया है। पार्टी ने डॉक्टर गुलशन देव शाक्य की जगह अब शिव प्रसाद यादव को प्रत्याशी घोषित किया है। अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, मुरादाबाद कोतवाली क्षेत्र के कटरा नाज में फर्जी इनकम टैक्स अधिकारी ने व्यापारियों से वसूली की कोशिश की। आरोपी ने कार्यवाही का डर दिखाकर चार व्यापारियों से रुपयों की मांग की। शक होने पर व्यापारियों ने उसे पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया। वहीं आरोपी के खिलाफ केस दर्ज कर उसे जेल भेज दिया गया है। आरोपी ने पूछताछ में अपना नाम मुजफ्फर बताया है। वो कुंदरकी के चक फाजलपुर गांव का रहने वाला है। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें Public Asia News. धन्यवाद।